देखो यार, अगर तुम्हें मेरा वॉइस थोड़ा अजीब सुनाई दे तो इसको इग्नोर मारना, क्योंकि मेरा गला बैठा हुआ है ठंड के वजह से, तो इसको इग्नोर मारो और वीडियो को एंजॉय करो। हाँ तो चलो बात करते हैं आज के टॉपिक पे, रोरोनोआ ज़ोरो के बारे में, जहां पर हम ज़ोरो के कैरेक्टर से रिलेटेड तीन सवालों के जवाब ढूंढेंगे। फर्स्ट, क्या ज़ोरो सच में स्ट्रॉ हैट पायरेट का वाइस कैप्टन है? सेकंड, क्या ज़ोरो का कैरेक्टर राइटिंग बढ़िया है, जिसमें हम ज़ोरो के कैरेक्टर से रिलेटेड बात करेंगे। एंड थर्ड, आखिर ज़ोरो one piece फैंस के बीच में इतना फेमस क्यों है? अब देखो, इन सब चीजों के बारे में बात करने से पहले मैं डिस्क्लेमर देना चाहूंगा। डिस्क्लेमर, ये वीडियो किसी भी तरह से मेरे कोई भी प्रेडिक्शन या थ्योरी वीडियो का पार्ट नहीं है, तो इस वजह से इससे मेरे पुराने वीडियोस का कोई लेना देना नहीं है, ये एकदम नया टाइप का वीडियो है। प्लस यहाँ पर हर सवाल का जवाब ओडा ने जो भी इंफॉर्मेशन हमें मांगा एनिमे, विवरे कार्ड, जंप फेस्टा या एसबीएस वॉल्यूम सीरीज में शो किया है, उस बेसिस पे तुमको जवाब दिया जाएगा। तो अगर कोई भी ज़ोरो फैन को ऐतराज है वो कमेंट में प्रूफ के साथ ज्ञान देना, और हाँ, वीडियो को पूरा देखना। तो चलो फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, क्या ज़ोरो स्ट्रॉ हैट पायरेट्स का वाइस कैप्टन है? अब देखो, ज्यादातर one piece फैंस यही सोचते हैं कि ज़ोरो वाइस कैप्टन है स्ट्रॉ हैट पायरेट का, because ज़ोरो कई बार वाइस कैप्टन की तरह एक्ट करता हुआ दिखाई दिया है। अगर तुम्हें वाटर सेवन आर्क थोड़ा बहुत भी याद है तो तुम्हें जरूर मालूम होगा। प्लस हाल ही के मांगा चैप्टर में एग हेड आइलैंड के स्टार्टिंग के टाइम में लूफी तो मैरीजुआ के ऊपर हमला करने की तक बात कर रहा था, तो उसे ज़ोरो ने ही रोका। प्लस मुझे एक और इंसिडेंट याद आ रहा है, जब Vivi new new Straw Hat Pirates में आई थी, उसे ये देख करके लगा था कि लूफी नहीं बल्कि ज़ोरो कैप्टन है स्ट्रॉ हैट पायरेट्स का। अब देखो, जो कुछ भी हो, ज़ोरो एक कैप्टन मटेरियल है, नो डाउट, because उसने कुछ डिसीजंस लिए हैं, लेकिन फिर भी जो जवाब है कि क्या ज़ोरो स्ट्रॉ हैट पायरेट का वाइस कैप्टन है, तो वो है नो, वो वाइस कैप्टन नहीं है। अब ये मैं किस बेसिस पे कह रहा हूं सुन लो जरा। तुम इस वाले कवर पेज को देखो, ये कलर वाला कवर पेज है जिसे ओडा ने मांगा चैप्टर 1031 में दिया था। इस पेज में तुम्हें ज़ोरो के साथ साथ और भी कैरेक्टर्स दिखाई दे रहे होंगे। अब इस पैनल से रिलेटेड क्वेश्चन जो है ओडा से एसबीएस वॉल्यूम में पूछा गया, तो एसबीएस में ओडा ने इसका जवाब भी दिया। यहाँ पे ओडा बताते हैं कि ज़ोरो के साथ भी यहाँ पर सेम लफड़ा है, यहाँ सभी वाइस कैप्टन का टाइटल होल्ड नहीं करते हैं। एक्चुअली में ये सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर है किसी भी पायरेट क्रू के। अब देखो ये तो फाइनल हो गया कि जोरो जो है वाइस कैप्टन नहीं है, ओडा ने भी बता दिया। लेकिन अब सवाल उठता है कि आखिर स्ट्रॉ हैट पायरेट्स का वाइस कैप्टन कौन है। अब देखो ये सवाल भी जो है ना ओडा से बहुत पहले पूछा जा चुका है, जिसका जवाब ओडा ने दिया था, लेकिन मुझे वो एसबीएस वाला वॉल्यूम नहीं मिल रहा है। एक्चुअली में ओडा ने वहां पर कहा था कि उन्होंने कभी भी स्ट्रॉ हैट का वाइस कैप्टन के बारे में सोचा ही नहीं है, लेकिन वो जिस हिसाब से स्ट्रॉ हैट पायरेट्स में जो इंपॉर्टेंस के मामले में बताते हैं तो वो नामी को समझते हैं, क्योंकि लूफी के बाद सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर नामी ही है, क्योंकि नामी के बिना शिप कहीं भी नहीं चल सकता है। प्लस अगर लूफी शिप में नहीं भी है तो भी हमें नामी जो है शिप को एक जगह से दूसरे जगह ले जा करके दिखा चुकी है। ड्रेसरोजा आर्क याद है तुम्हें, वहां पर जो है नामी शिप को हैंडल की थी। प्लस बराटी आर्क में भी हुआ था, लेकिन उसको हम नहीं गिनेंगे क्योंकि उसको बहुत कोई नहीं गिनने चाहेगा, लेकिन ड्रेसरोजा वाला आर्क सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। I hope कि तुम्हें जवाब मिल गया होगा। यहाँ पर देखो ओडा ने कहीं पर भी डायरेक्ट जो है बताया नहीं है कि कौन है वाइस कैप्टन, उनके दिमाग में अभी कोई आइडिया नहीं है इस वाइस कैप्टन वो किसको बनाएंगे, लेकिन देख के लग रहा है नामी सबसे आगे है लिस्ट में। खैर वो ओडा की मर्जी है, उनका सीरीज है, वो जैसा चाहे वो कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन, क्या जोरो का कैरेक्टर राइटिंग बढ़िया है? तो इसका जवाब मैं देना चाहूंगा ना, जोरो के कैरेक्टर को ओडा ने राइटिंग के मामले में जस्टिस नहीं दिया है। अब इससे पहले कि कमेंट में जोरो फैंस गालियां देना चालू करो, मेरी बात सुन लो, उसके बाद जो भी बोलना होगा बोलना। जोरो के कैरेक्टर को तुम ध्यान से देखो तो तुम्हें पता चलेगा जोरो का कैरेक्टर अपने कैप्टन के लिए समर्पित, वो अपने कैप्टन के लिए जान दे भी सकता है और जान ले भी सकता है। अब इसके अलावा ओडा ने हमेशा जोरो को एक बैडएस कैरेक्टर की तरह ही शो किया है। टाइम स्किप के बाद तो जोरो ज्यादातर मामलों में अपने ओपोनेंट्स के खिलाफ डोमिनेट करता हुआ नजर आया है। वानो में भी अगर तुम देखो ना तो काइडो के खिलाफ फाइट करते टाइम उसको बहुत ज्यादा डैमेज हुआ था, लेकिन फिर दोबारा जब वो हील हुआ उसके बाद उठने के बाद वो किंग को काटा। हाँ, किंग वर्सेस जोरो वाला फाइट जो है बढ़िया था, जोरो वहां स्ट्रगल करता हुआ दिखा था क्योंकि किंग कोई ऐसा वैसा बंदा नहीं है, वो एक योंको का कमांडर है। लेकिन तुम इसके अलावा बाकी के फाइट्स देखो, टाइम स्किप के बाद फिशमैन आइलैंड में हार्डी जोन्स के खिलाफ वो डोमिनेट कर रहा था, ड्रेसरोजा आर्क में पीका को काट दिया था और अभी लेटेस्ट चैप्टर में काकू गया है, उसको भी शायद काटेगा। अब देखो यार ये सब तो ठीक है, लेकिन जब भी बात आती है बैक स्टोरी की, कैरेक्टर डेवलपमेंट की, तो हमें जोरो में ऐसा कुछ नहीं दिखाई देता है। जोरो जैसा पहले था आज भी ऐसा है, खासकर तो टाइम स्किप के बाद, क्योंकि टाइम स्किप से पहले थोड़ा बहुत जोरो में दिख रहा था, लेकिन टाइम स्किप के बाद तो एकदम से रुक सा गया है। उसके अंदर बाकी कैरेक्टर्स के मुकाबले हमें चेंजेस नहीं दिखाई देते हैं। रॉबिन का एग्जाम्पल लेकर के अगर तुम देख लो तो भाई उसको पहले डेविल चाइल्ड डेविल चाइल्ड बोल के चिढ़ाया करते थे, लेकिन अब वही उसका स्ट्रेंथ है।
भाई ब्लैक मारिया वाला फाइट सबसे बेस्ट एग्जांपल है। वही नामी में भी अगर हम देखने जाए तो वो हमें देखने को मिलता है। नामी इतनी बड़ी डरपोक कैरेक्टर है, लेकिन वो उल्टी के सामने बिना डरे लूफी ही पायरेट किंग बनेगा ये बोल देती है। वहीं सांजी के भी हमें दो दो बैक स्टोरी दिख चुके हैं, एक उसके माँ बाप के बारे में बताया गया, दूसरा वो तुमको पता ही है एकदम शुरू वाला। लेकिन अगर हम जोरो के बारे में बात करें तो वो जो जिस गांव में वो यार दोजो वगैरह सीखा था, तलवार चलाना सीखा था, कुइना वाला बैक स्टोरी, उसके अलावा कोई हमें उसका ओरिजिन से रिलेटेड बैक स्टोरी नहीं देखने को मिला है। प्लस जोरो वहां पर कैसे पहुंचा, वो वहां का स्टूडेंट कैसे बना, ये बात भी हमें नहीं पता। अब देखो जोरो कोई नॉर्मल बच्चा तो नहीं होगा, क्योंकि उसके पास एक कॉन्कर हाकी और इतना खतरनाक विल वाला बंदा, वो ऐसे तो नॉर्मल होगा नहीं। प्लस मैं तुमको एक और बात बताना चाहूंगा, मैंने ना वानो आर्क से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन लगा के रखा था। मुझे लगा था कि होल केक आइलैंड में जैसे सांजी का बैक स्टोरी दिखाया गया, ओडा हमें जो है जोरो का भी बैक स्टोरी दिखा के बढ़िया से हमें जोरो को इंट्रोड्यूस करेंगे कि आखिर कौन है रोरोनोआ ज़ोरो, बट वो चीज़ हमें देखने को बिल्कुल भी नहीं मिला। बट I hope future में हमें ओडा जो है जोरो से रिलेटेड इन सवालों के जवाब देते हुए नजर आए, बैक स्टोरी वगैरह कुछ ना कुछ दिखाए जिससे जो है पता चलेगा। लेकिन ये होने के चांसेस मुझे कम लग रहे हैं क्योंकि one piece अपने फाइनल सागा में है। खैर जो कुछ भी हो, फाइनल क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आखिर Roronoa Zoro one piece fans के बीच में इतना फेमस क्यों है? मैंने जहां तक गौर किया है, मेरे ज्यादातर सब्सक्राइबर्स के फेवरेट कैरेक्टर रोरोनोआ ज़ोरो ही है। अगर मैं ये सवाल में किसी जोरो फैन से पूछता हूँ ना, वो दो से तीन चीजें ही बताएगा। जैसे जोरो बहुत ज्यादा बैडएस है, सेकंड वो कैप्टन के लिए बहुत ज्यादा लॉयल है, और वो नानी मो वाला मोमेंट। लेकिन सच्चाई कुछ और है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि जोरो ऐसा कैरेक्टर है जिसने अपने फर्स्ट अपीयरेंस में ही फैंस के बीच में जगह बना लिया था। प्लस उसका थ्री स्वॉर्ड स्टाइल व्यूअर्स के बीच में नया दिखा था। मैं उस टाइम की बात कर रहा हूँ जब one piece का मांगा नया नया आया था, because दूसरे एनिमे में भी हमें दो से ज्यादा तलवार चलाने वाले कैरेक्टर्स दिखाए जा चुके हैं, लेकिन जोरो का स्टाइल शायद फर्स्ट था, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। लेकिन जो कुछ भी हो, लोग जोरो के थ्री स्वॉर्ड स्टाइल को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। प्लस एक और चीज, अगर तुम व्यूअर्स के नजर से जोरो के पास्ट को ध्यान से देखो तो कुइना के साथ वाला वो जो बैक स्टोरी था, जिसके बाद जो है जोरो डिसाइड करता है वर्ल्ड का महान तलवारबाज बनने का, तो तुम्हें वो ज्यादा इम्पैक्ट नहीं करेगा, भले ही जोरो के लिए वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक और चीज मैं आना चाहूंगा, रॉबिन, नामी, सांजी, मुझे ये कैरेक्टर शुरू से पसंद नहीं थे बिल्कुल भी भाई, सच बता रहा हूँ, जब तक इनका एक्चुअल पास्ट दिखा नहीं था। और हम प्रिंसेस वीवी को कैसे भूल सकते हैं, बहुत इरिटेट करती थी जब तक अल्बास्टार आया नहीं था। सच कहूं तो चॉपर, फ्रैंकी, ब्रुक, उसॉप, इनका कैरेक्टर भी मुझे शुरू में ठीक ठाक लगा था और जैसा मैंने पहले शुरू में नाम लिया सांजी, नामी, रॉबिन, ये मुझे शुरू में पसंद नहीं आए थे, लेकिन जब इनका पास्ट दिखाया गया, जैसे नामी का आरलोंग पार्क वाला दिखा था, रॉबिन का एनिस लॉबी आर्क में दिखा, सांजी का भाई होल केक आइलैंड में, उसके बाद से ये कैरेक्टर्स मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए थे। लेकिन जो जोरो के साथ सीन थोड़ा उल्टा हो जाता है, जोरो मुझे शुरू से अच्छा लगा था और शायद ये रीजन जो है ना तुम्हारे साथ भी हुआ होगा कि तुम लोग जो जोरो को फर्स्ट टाइम देख के ही ये कैरेक्टर तुम्हारे दिल में जगह बना लिया होगा और ये तुम्हें अच्छा लगने लगा होगा। बहुत सारे लोगों का आगे जाके जोरो जो है फेवरेट कैरेक्टर बन गया। मेरा कोई और है, सबका अलग अलग होता है, वो अलग बात है। लेकिन जोरो के ना कुछ टॉक्सिक फैंस भी एग्जिस्ट करते हैं और ये कम मात्रा में नहीं है, बहुत ज्यादा मात्रा में है। ये लोग पूरे जोरो के कैरेक्टर की माँ बहन एक करके रख दिए हैं। एग्जाम्पल दूं, मैंने ऐसे भी फैंस देखे हैं जिनके लिए लूफी का कैरेक्टर एग्जिस्ट ही नहीं करता है। टॉक्सिसिटी की तो हद तब पार हो जाती है जब ये लोग जोरो को लूफी से ज्यादा स्ट्रांग बताते हैं। ये सुन के तो तुम्हें भी झटका लगा होगा भाई। ये लूफी का गियर फाइव जब नहीं आया था ना, उससे पहले ऐसे ऐसे बंदे थे भाई, क्या बोलते थे पता है, मैंने देखे हैं यार, फेस किए हैं। मेरे कुछ पुराने सब्सक्राइबर्स भी थे, मुझे कभी कभार पूछा करते थे कि भाई जोरो जो है ना लूफी की इज्जत करता है, वरना वो क्रू का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर है। ये सब जो है जोरो के टॉक्सिक फैंस थे, लेकिन अच्छे फैंस भी हैं। खैर जो कुछ भी हो, आज के वीडियो में मैं यही बात करना चाहता था। अब जो है तुम इस टाइप का वीडियोस क्या और भी कैरेक्टर से रिलेटेड देखना चाहते हो, ये जो है कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। प्लस अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में देना कि वीडियो तुमको कैसा लगा, कुछ पूछना है वो भी पूछ सकते हो, मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देने का ट्राई करूंगा अगर देने लायक होगा तो। और हाँ, लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी भी पूरा कर देना, प्लस इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।